Subscribe now and press the bell icon. Never miss.
Hello friends, good morning. आप सब कैसे हैं? मैं आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, चलिए आज मैं बताती हूँ आपको कि हमारा घर वापस आना क्यों हुआ। फ्रेंड्स, हम वापस इसलिए आ गए क्योंकि कोरोना का कहर इतना चल रहा था कि बहुत ज़्यादा कि हमारे हमारी बच्ची भी छोटी है तो हमें ये लग रहा था कि कहीं बाहर आकर हमें ज़्यादा प्रॉब्लम ना बन जाए। तो सबसे पहले उठकर मैं आई हूँ किचन में, पहले बनाती हूँ चाय, क्योंकि इनको उठते ही चाय चाहिए। बोलते हैं कि चाय बना लो बना लो, सुबह सबसे पहले चाय दो। और फिर करती हूँ पैकिंग स्टार्ट। तो हमने रात में भी काफ़ी देर तक पैकिंग करी थी, लेकिन नित्या के साथ में इतना अच्छे से नहीं हो पाती है। जल्दी जल्दी बस जितना कर पाए। रात के हमने साढ़े बारह बजे तक करी थी पैकिंग। क्योंकि बीच बीच में नित्या रखनी होती है, कभी उसको घुमाओ, कभी उसको सुलाओ तो उसका बीच में यही सब चलता रहता है। तो मैंने अपना सबसे पहले किचन में घुस के चाय भी अपना घूमते फिरते पी ली थी और किचन का सामान रखना शुरू कर दिया। अचानक से हमारा इसलिए प्लान ज़्यादा बन गया क्योंकि जो इनके आसपास बिल्डिंग है ऑफिस के बराबर में और भी तो वहाँ रोज़ सुनने में आ रहा था कि कभी पंद्रह निकल रहे हैं पॉजिटिव, कभी पाँच निकल रहे हैं। तो इस चक्कर में हमने सोचा कि चलो ठीक है, घर चल देते हैं, कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा आसपास भी काफ़ी सुन लिया था कि पीछे कॉलोनी में भी केस हैं, आसपास में ऐसे ही डेली में ही सुनने में आ रहा था। तो हमने इसलिए अपना कर दिया है पैकिंग स्टार्ट। मैंने फटाफट बर्तन रखने शुरू कर दिए कार्टून लेके, और जो भी किचन में सब्ज़ी है और बर्तन है, आटा वगैरह जो भी सामान था किचन का टोटल मैंने कार्टून में भरना शुरू कर दिया। बाकी का सामान मैंने बैग में पैक करके रख दिया है। बैग में, थैलों में, पॉलीथिन में, जैसे जैसे मुझे सामान मिलता गया ऐसे ऐसे मैंने पैक करना स्टार्ट कर दिया। और <clears throat> फिर इनको ये भी था कि मुझे घर जाके जल्दी से अपना ऑफिस का आ, मीटिंग भी स्टार्ट करनी है, तो बस टाइम से निकल लो, तो मैं अपने जाके काम भी कर दूँगा स्टार्ट। और ये अपना शोर मचाए हुए थे कि तुम तो धीरे धीरे करती हो, जल्दी जल्दी कर ही नहीं सकती हो, तुमको पता है मुझे काम करना है जाके। तो मैंने अपना बस कर दिया स्टार्ट जल्दी जल्दी। मैंने चाय भी बैठ कर नहीं पी थी आज, क्योंकि मुझे ये था कि अगर चाय पीने बैठ गई तो थोड़ा टाइम तो लग ही जाना है, तो मैंने चाय भी अपना चलते फिरते पी ली। और इनके लिए छोड़ आई थी मैं थोड़ा बस थोड़ा सा दलिया और चावल के तुम बीच में आओ तो इनको बना के खा लेना, क्योंकि मैं गैस चूल्हा नहीं लाई, क्योंकि इनको बीच में जाना भी है। यहाँ हफ़्ते में एक दो दिन के लिए जाना होगा बीच बीच में। कहा भाई आप बना के खा लेना, यहाँ आकर कुछ मत लेना, और बाकी मैं घर से रख दिया करूँगी साथ में थोड़ा बहुत कुछ उसको बना के अपना खा लिया। क्योंकि इनको मैं वीडियो कॉल पे बता देती हूँ कि कैसे क्या बनाना है, अपना ये धीरे धीरे डाल दो तो ये बनाकर अपना खा पी लेते हैं। देखो मेरी पैकिंग हो गई है पूरी, मैंने करके रख दी है, बस सब सामान पहुंचाना रह गया है गाड़ी में। तो इन्होंने बुलाया है एक भैया को, जिनकी सहायता से ये सामान चला जाएगा गाड़ी तक। मैंने इनको बोला कि किसी को बुला लो, क्योंकि मैं तो नीचे जा नहीं सकती थी लेके सामान, नित्या अकेली रहती है रूम में, इसलिए का जो थोड़ा बहुत रह गया उसको और डाल देती हूँ। इन सबको उठा के अपना पहुँचा दो। और <clears throat> बस हो गया है, मेरा रह गया है नहाना। नित्या को मैंने नहीं नहलाया था, ना ही नहाए थे कि हम लोग घर नहा लेंगे। और इन्होंने पहुंचाना स्टार्ट कर दिया है सामान। देखो ले जा रहे हैं गाड़ी में रखने। और अब लगा दिया है हमने लॉक, सामान हमारा सारा जा चुका है गाड़ी में, हम चल दिए हैं। अब हम निकलने वाले हैं घर की तरफ और पहुंच गए हैं नीचे। सामान हमारा सब रख गया है। तो कोरोना की डर से हम लोगों को ज़्यादा जल्दी भागना हो गया वहाँ से, क्योंकि यही था कि देखो गाड़ी कितना बुरी तरह भर ली है हमने, पूरा बिल्कुल जगह ही नहीं थी, बस आगे पैर रखने की जगह थी। और भगवान जी के जोड़ लिए हमने हाथ बांके बिहारी के कि चलो जय हो, हमारी यात्रा मंगल में हो। और अब हम निकल लिए हैं फ्रेंड्स। देखो बाहर कितना शांति है, लोगों ने अपने आप ही इतना बाहर निकलना कम कर दिया है, क्योंकि बीमारी से सब इतने डरे हुए हैं कि बाहर भी निकलो तो जो दिखता है पूरी सेफ्टी के साथ, और वरना ज़्यादा तो रोड पे कोई दिखता ही नहीं है, सब खाली पड़ा रहता है, क्योंकि तो लॉकडाउन भी लग गया है, ये भी है कि लॉकडाउन भी लगा दिया गया है। बाकी और नित्या रास्ते में कल इतना परेशान कर रही थी बहुत ज़्यादा, पूरे रास्ते रोना, इसका रोना धोना ही चलता रहा, क्योंकि ये एक तो इसको सोना था और ये रोशनी में सो नहीं पाती है, इसको अंधेरा चाहिए, शांति चाहिए। तो कल इसने बहुत ज़्यादा परेशान कर दिया था मुझे रास्ते में। तो बस मैं तो ये कहती बस जल्दी से घर पहुंच जाएं। तो फ्रेंड्स देखो ये रास्ते में कैसी दुकानें लगी हुई हैं, यहाँ मिट्टी के बर्तन मिलते हैं। अब हम ख़रीदने लगे अमरूद, मम्मी को पसंद है अमरूद, तो मैंने इनको बोला कि अमरूद ले लो, मम्मी को बहुत पसंद है।
और अब हम पहुँचने वाले हैं अपने घर। मैं आ गई हूँ, ये मेरी दादी माँ दादी माँ हैं, इनके मैं पैर छू रही हूँ। अब मिलूँगी मैं मम्मी से। और यहाँ मम्मी है, मेरी सासू माँ खुश हो गई क्योंकि हमने इनको रात में नहीं बताया था कि हम कल आ रहे हैं। हमने जब हम निकले हैं घर से तभी बताया था कि हम लोग आ रहे हैं आज। तो मम्मी ने फिर जल्दी जल्दी खाने की तैयारी कर रखी थी, कढ़ी और ये बथुए वाला आटा मल के रख रखा था, पुलाव बना रखा था कि बच्चे आ रहे हैं इसलिए। तो खाना पीने की मम्मी ने सारी तैयारी कर रखी थी। फिर आके मैंने रख दी चाय बनने, मम्मी बना रही थी, मैंने कहा तो मैं बना लूँगी चाय, मैं बना के लेके आती हूँ सबके लिए। तो मैं बना रही हूँ फ्रेंड्स चाय। और चाय फिर चाय बनाकर हम सब लोगों ने चाय पी। फिर पापा जी को लग रही थी भूख, तो मैंने जल्दी जल्दी फिर आटा मल के, आटा तो मला हुआ था ही, मम्मी ने आटा मल के रख रखा था, तो मैंने कहा लाओ रोटियाँ मैं सेक देती हूँ। तो फटाफट मैंने फिर पापा जी को खिलाया खाना। मैंने तो चाय अपना काम करते करते ही पी ली थी सबको दे के, और पापा जी ने नहीं पी थी चाय, उनको खाना खाना था। तो मैंने जल्दी जल्दी कढ़ी फ्राई करी और पापा जी को खिलाया खाना। तो फ्रेंड्स आज का ब्लॉग मेरा यही था कि बस पूरा दिन पैकिंग में, फिर घर आके अपना <clears throat> इतना सुकून सा मिला कि हाँ चलो अब हम अपना घर आ गए। और घर आके लगा भी नहीं कि बाहर इतना बीमारी का सुन रहे थे, दिन रात अकेले में बाहर रह रह के अपने घर आके तो ऐसा कुछ सुना ही नहीं, क्योंकि अपनी तरफ यहाँ जहाँ मैं रहती हूँ ससुराल में, यहाँ इतना जल्दी से नहीं सुनने में आते केसेस। आसपास वहीं पलवल वगैरह में तो हैं थोड़ा बहुत केसेस कि बीस पच्चीस, वरना जहाँ हम लोग रहते हैं वहाँ तो नहीं आया है अभी कोई भी ऐसा कि कोई केस है। <clears throat> कढ़ी को कर दिया है मैंने फ्राई और अब हो गया है मेरा काम। अब मैं इस ब्लॉग को करती हूँ यहीं दी एंड। तो फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो आज की कैसी लगी आप मुझे ज़रूर बताइएगा। मेरी वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए। फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बस आज का ब्लॉग मुझे यही दिखाना था कि कोरोना ने हमें, कोरोना के डर से हमें कैसे कैसे घर के लिए आना पड़ गया अचानक से। पहले से हमारी कोई प्लानिंग नहीं थी और कोरोना ने हमें ऐसे अचानक से भेज दिया। हमें ये तो पता ही था कि हमें घर वापस आना है, चल तो इस हम स्टार्टिंग से इतना सामान नहीं लेके गए थे वहाँ कि हमें जो आने में प्रॉब्लम हो जाए।
और सामान लाने में हमें दिक्कत रहे, क्योंकि हमारा ये था कि ये वाली वेव आके चले जाएगी, उसके बाद हम अच्छे से एडजस्ट हो जाएँगे बाहर अच्छे से सामान लेके। अभी तो हम उतना ही लेके गए थे कि हमें बस खा पी लें अपना बना के और थोड़ा ऐसे ही अपना बस, क्योंकि हमारा ये तो था ही कि ये थर्ड वेव आनी ही है और परेशान होकर हम भागेंगे भी वहाँ से। तो बस यही था आज का blog. Bye bye, take care.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.